हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। <clears throat> आज हम आपके साथ सपोर्टिंग मटेरियल में से चैप्टर नंबर 8 ही कंटिन्यू करेंगे। तो जो भी हमारे साथ जुड़ा हुआ है मुझे एक बार कंफर्म कर दे, ऑडियो वीडियो दोनों क्लियर है, सो that हम आज के सेशन को स्टार्ट कर सकें। और मैं आपको बता दूं, लास्ट क्लास में मैंने आपको टोटल 25 क्वेश्चंस करवाए थे। एक्चुअली 25 नहीं थे, 24 करे थे। 25th वाला हमारे सिलेबस में से डिलीट हो गया था। तो आप लोग फटाफट से एक बार मुझे बता दें, right, all okay, very good. So आज की क्लास हम 26 क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे एंड क्वेश्चन नंबर 26 बहुत ही इजी लेवल का क्वेश्चन है। क्वेश्चन कहता है आपको इसके अंदर ना प्रूफ करना है, यानी कि आज हम आइडेंटिटी वाले क्वेश्चन करने हैं, ठीक है वीरेश। तो इस क्वेश्चन को करने के लिए हम चाहें तो राइट हैंड साइड को कंसिडर कर लें, चाहें तो लेफ्ट हैंड साइड को कंसिडर कर लें, कोई दिक्कत परेशानी नहीं आएगी। आप जैसे मर्जी इस क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। तो हम इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को सोल्व करेंगे इसके लेफ्ट हैंड साइड को पिक करके। तो इसके सॉल्यूशन में हम यहाँ पे सबसे पहले लिखेंगे कंसीडर लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है। देखते जाओ, क्वेश्चन ना बहुत ज्यादा आसान है। लेफ्ट हैंड साइड में अपने को दिया हुआ है सेकेंट 4 थीटा। मुझे फटाफट से कमेंट करके बताओ कि अगर किसी के ऊपर पावर 4 होती है तो उसको क्या रीड किया जाता है। अपने को दे रखा है सेकेंट 4 थीटा माइनस में सेकेंट स्क्वायर थीटा। हम एक काम करेंगे, क्वेश्चन को प्रूफ करने के लिए हम इसमें से सेकेंट स्क्वायर थीटा कॉमन ले लेंगे। तो हम यहाँ पे जब सेकेंट स्क्वायर थीटा कॉमन लेंगे, ब्रैकेट में आएगा अपने पास सेकेंट स्क्वायर थीटा माइनस 1। फटाफट से मुझे बताओ क्या सेकंड स्टेप में कोई डाउट है आपको, फटाफट से बताओ। Riyansh, I am very fine. अब क्लासेस हमारी डेली हुआ करेंगी, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, ओके। अब हम एकदम सही हैं, ओके हैं, फिट एंड फाइन है। तो अब आप यहाँ पे देखिए, हमें इसके अंदर आइडेंटिटी यूज करनी है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ आपके लिए। हम जानते हैं secant square theta minus tan square theta की वैल्यू होती है 1। यहाँ से हम दो आइडेंटिटी और लिख सकते हैं कि अगर हमें कहीं पर सेकेंट स्क्वायर थीटा पुट करना पड़े तो वो बन जाएगा 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा, ठीक है। और या फिर अगर हमें कहीं पर टेन स्क्वायर थीटा फाइंड मतलब सब्स्टिट्यूट करना पड़ जाए तो हम वहां पे लिख सकते हैं सेकेंट स्क्वायर थीटा माइनस 1। और इस क्वेश्चन के अंदर ये दोनों की दोनों आइडेंटिटी का यूज होगा। आप यहाँ पे देखो, ये सेकंड वाला ब्रैकेट है सेकेंट स्क्वायर थीटा माइनस 1, तो यहाँ पे हमने लिखा हुआ है सेकेंट स्क्वायर थीटा माइनस 1 की टोटल वैल्यू होती है टेन स्क्वायर थीटा, तो सेकंड वाले ब्रैकेट की जगह पे आ जाएगा टेन स्क्वायर थीटा। और आगे है यहाँ पर सेकेंट स्क्वायर थीटा, तो हमने यहाँ पे नोट करा हुआ है कि सेकेंट स्क्वायर थीटा की वैल्यू होती है 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा, तो हम यहाँ पे ब्रैकेट में लिख देंगे 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा। बस क्वेश्चन मेरे दोस्त खत्म हो गया। इसको आप बस मल्टीप्लाई कर दो, जस्ट मल्टीप्लाई it, आपका आंसर आपके सामने फिनिश हो जाएगा। This will become tan square theta. जब आप इस टेन स्क्वायर थीटा को 1 से मल्टीप्लाई करोगे टेन स्क्वायर थीटा, और जब आप इसको इस सेकंड वाली टर्म से मल्टीप्लाई करोगे तो बन जाएगा टेन 4 थीटा। और आप देख सकते हैं इसके लेफ्ट हैंड साइड में यही है tan 4 theta tan square theta.
which is equal to RHS। तो लास्ट में आप लोग लिख देना left hand side right hand side दोनों इक्वल हैं, सो हेंस प्रूव्ड। ओके, क्या आपको बात समझ आ रही है? राजवीर जी, आपको कैसे मालूम है कि आपके एग्जाम में ये पूछा जाता है या नहीं पूछा जाता? बल्कि यही पूछा जाता है, ठीक है। लिखित जरा एक बार राजवीर को बताओ कि ये एग्जाम में आता है या नहीं आता है। हमने तुमसे पर्सनली बात करी थी तो तुमने कहा था कि सर ये वाले क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, तो जरा एक बार आप राजवीर को बताओ कि आते हैं या नहीं आते। <clears throat> Question number 27 बहुत इजी लेवल का क्वेश्चन है। फटाफट से पहले आप वीडियो को शेयर कर दें अपने फ्रेंड्स के साथ में, ठीक है। हेलो हेलो लिखित हेलो। इस वाले पर्टिकुलर क्वेश्चन को करने के लिए ना आपको हमेशा कंसीडर करना होता है जहां पे रूट वाली टर्म दी होती है। हमें इस क्वेश्चन के अंदर रूट वाली टर्म दी हुई है इसके लेफ्ट हैंड साइड में, तो हम यहाँ पर सबसे पहले लिखेंगे कंसीडर लेफ्ट हैंड साइड। अगर राइट हैंड साइड में दी होती तो हम इसको राइट हैंड साइड कंसीडर करते, अभी लेफ्ट हैंड साइड में दी हुई है तो हम यहाँ पे लिखेंगे लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है। बस ध्यान रखना जहां पर रूट होगा उसको आपको कंसीडर करना है, ठीक है भाई। तो अपने को यहाँ पे दिया हुआ है square root of 1 plus sine theta, और आपको मालूम है आप इसके अंदर रूट वाली टर्म को कंसीडर क्यों करते हैं, क्योंकि हम इसके अंदर रैशनलाइजेशन प्रोसेस का यूज करके इसके रूट को रिमूव करेंगे। तो अब हम यहाँ पे इसके रूट को रिमूव करने के लिए यूज करेंगे रैशनलाइजेशन प्रोसेस। तो जरा ध्यान से देखना, रैशनलाइजेशन प्रोसेस कहता है कि जो डिनोमिनेटर में टर्म है उसका साइन रिवर्स करके मल्टीप्लाई डिवाइड कर दो। तो हम यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे, इसके डिनोमिनेटर में है 1 माइनस साइन थीटा, तो ये बन जाएगा 1 प्लस साइन थीटा, ठीक है। और इसके डिनोमिनेटर में भी आएगा 1 प्लस साइन थीटा। बहुत ज्यादा सिंपल। अब आपको जस्ट इसके जो अंदर टर्म है उनको मल्टीप्लाई करना है। तो 1 plus sine theta 1 plus sine theta multiply करेंगे, बन जाएगा 1 प्लस साइन थीटा का whole square. Same same term दो बार है तो 1 प्लस साइन थीटा का होल स्क्वायर, और इसके डिनोमिनेटर में a plus B और a minus B है। 1 minus sine theta 1 plus sine theta, ये होता है a square minus b square. A का स्क्वायर यानी कि 1 का स्क्वायर, 1 का स्क्वायर यानी कि 1, b का स्क्वायर यानी कि साइन थीटा का स्क्वायर और साइन थीटा का स्क्वायर करेंगे तो बन जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, और अपना जो स्क्वायर रूट है वो एकदम सेम टू सेम रहेगा। अब आप यहाँ पे देखो, आपने सबसे पहले आइडेंटिटी पढ़ी होगी sine square theta plus cos square theta is equal to 1। आप यहाँ पे लिख सकते हैं जो हमारा कोस स्क्वायर थीटा है वो इक्वल है 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा के। यहाँ पे ध्यान से देखो, इसके डिनोमिनेटर में भी 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा ही है, तो ये बन जाएगा अपने पास square root of this will become 1 plus sine theta का होल स्क्वायर, राइट। इसके डिनोमिनेटर में आएगा कोस थीटा का स्क्वायर यानी कि कोस स्क्वायर थीटा। अब हम दोनों के स्क्वायर को ना एक साथ लिखने जा रहे हैं, तो यहाँ पे ध्यान से देखते जाओ। स्क्वायर रूट का स्क्वायर रूट रहेगा अपने पास, यहाँ पे आएगा 1 प्लस साइन थीटा, इसके डिनोमिनेटर में हम यहाँ पे लिखेंगे सिर्फ और सिर्फ cos theta, और अब ये बन जाएगा इस तरह से करके होल स्क्वायर। जो ये वाला स्क्वायर था और जो ये वाला स्क्वायर है, हमने इसको एक ब्रैकेट बना के लिख दिया स्क्वायर, और आप जानते हैं स्क्वायर और रूट आपस में कैंसिल हो जाते हैं, तो when we cancel square root and square तो अपने पास वैल्यू बचेगी 1 plus sine theta upon cos theta. अब आप देखो क्वेश्चन कितना आसान हो गया, आपको इसको सेपरेट करना है, यानी कि आपको लिखना है 1 अपॉन कोस थीटा, फिर एडिशन का sign, sine theta upon cos theta. अब आपको अगर आइडेंटिटी मालूम है क्वोशेंट रूल वाली तो हमारा क्वेश्चन एकदम इजी है। आप इसको लिख सकते हैं this will become secant theta, और ये बन जाएगा अपने पास प्लस में tan theta. इसके राइट हैंड साइड में यही दिया हुआ है tan theta secant theta, यही हमारे पास आ गया है which is equal to RHS। तो ये हमारा प्रूफ हो गया। ओके जी, ये हमारा प्रूफ हो चुका है। अगर आपको यहाँ तक कोई डाउट है तो आप मुझे बता सकते हैं, और अगर डाउट नहीं है तो फटाफट से आप मुझे एक थम्स अप करके भेजें ताकि हम अपने क्वेश्चन को आगे प्रोसीड कर सकें। ठीक है, फटाफट से बताइए, राइट, आगे बढ़ा जाए। So question number 28, <clears throat> question number 28, study partner good evening. Question number 28 के अंदर हमें एक फिक्स वैल्यू दे रखी है कि x की वैल्यू ये है, इसके बाद y की वैल्यू ये है। आपको बोला जा रहा है प्रूफ करके दिखाओ x square minus y square की वैल्यू है p square minus q square. तो इस तरह के क्वेश्चन को करने के लिए आप ना यहाँ पे इसको सबसे पहले देखो, इसके लेफ्ट हैंड साइड में है x का स्क्वायर और हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है x। तो हम एक काम करते हैं, x को कंसिडर करके उसका स्क्वायर कर देते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे लिखेंगे x is equal to p secant theta, question बहुत आसान है, प्लस में q tan theta, और फिर कर देंगे इसी का स्क्वायर। तो ये बनेगा x का square equal to p plus नहीं है, p secant theta plus में q tan theta, इसका स्क्वायर करना है हमें। तो ये बनेगा a plus B का स्क्वायर। A plus B का तो बच्चा बच्चा फॉर्मूला जानता है, a plus B के स्क्वायर की वैल्यू होती है a square, यानी कि p square secant square theta, इसके साथ में b square यानी कि q square tan square theta plus में 2 इंटू ए इंटू बी, तो ये बनेगा 2 मल्टीप्लाई p secant theta, इसके साथ में आएगा मल्टीप्लाई q tan theta. अरे आज आप लोग कमेंट नहीं कर रहे, मजा नहीं आ रहा, कमेंट करके बताते जाइए भाई, मुझे कैसे पता चलेगा राजवीर जी। तो ये अपने पास आ गया एक्स स्क्वायर का वैल्यू। ठीक है, जशन सिंह कैसे हो आप? फिर यहाँ पे लिखो y, तो y की वैल्यू है अपने पास p tan theta plus में q secant theta, ठीक है भाई। हमें y का भी स्क्वायर करना है तो स्क्वायरिंग बोथ साइड, ये बन जाएगा y square equal to p tan theta, just यहाँ पे स्क्वायर लगा देंगे ना ब्रैकेट करके, इंटू प्लस में q secant theta का स्क्वायर। अब दोबारा से a plus B का स्क्वायर लगाएंगे तो बनेगा p square multiply tan square theta plus में q square multiply secant square theta, इसमें ऐड होगा 2 इंटू ए इंटू बी यानी कि 2p tan theta multiply by q secant theta. बताइए क्या आपको यहाँ तक कोई डाउट है? से यस और नो, बताइए हाँ या ना। 28 क्वेश्चन जो है वो ओलंपियाड का क्वेश्चन है, तो आप ओलंपियाड के क्वेश्चन को मानकर देख लें भाई, लेकिन एग्जामिनेशन में आ सकता है, ठीक है। तो अब मान लेते हैं ये है अपनी इक्वेशन नंबर 1 और ये है अपनी इक्वेशन नंबर 2। हमें दोनों को करना है माइनस, ठीक है। यहाँ पे देखो क्या है, माइनस का साइन, तो हमें करना है माइनस। तो हम यहाँ पे लिखेंगे इसके लेफ्ट हैंड साइड में x square minus y square equal to, इसके लेफ्ट राइट हैंड साइड में पहले ये वाली पूरी टर्म आएगी, तो मैं यहाँ पे इसको नोट कर देता हूँ। ये बन जाएगा p square secant square theta plus में q square tan square theta, इसके साथ प्लस में देखो मैंने इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करके लिख रहा हूँ, ठीक है। तो ये बनेगा अपने पास 2 इंटू पी इंटू क्यू, इसके साथ multiply secant theta multiply tan theta, right. अब मैं अगले वाली स्टेटमेंट को पेन कलर चेंज करके नोट कर देता हूँ। हमें इस पूरी स्टेटमेंट के आगे माइनस का साइन लगाना है, और आप लोग जानते हैं ना जब माइनस का साइन लगाते हैं तो साइन चेंज हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आएगा minus p square tan square theta, फिर आएगा minus q square secant square theta, और फिर आएगा माइनस, इसको मैं थोड़ा मॉडिफाई करके नोट कर रहा हूँ जैसे मैंने पहले लिखा था, तो ये बन जाएगा ये 2 इंटू पी इंटू क्यू, पहले सेकेंट थीटा और फिर टेन थीटा, राइट। बताइए आपको यहाँ पे रेड वाली स्टेटमेंट में कोई डाउट है? से यस और नो, बताइए स्टडी पार्टनर, हाँ या ना? एकदम क्रिस्टल क्लियर है यहाँ तक। तो ये देखो ये है प्लस का 2 PQ secant theta tan theta, और इसके साथ ये है 2 PQ secant theta tan theta negative sign. तो ये वाला पॉजिटिव और ये वाला नेगेटिव कैंसिल हो गया। बाकी के रिमेनिंग पार्ट्स में आप यहाँ पे देखो p square secant square theta minus में p square tan square theta, तो दोनों में से पी स्क्वायर कॉमन, ब्रैकेट में आएगा अपने पास secant square theta minus tan square theta, ठीक है ना। इसी तरह यहाँ पे देखो ये है q square tan square theta और यहाँ पे है ये q square secant square theta, right. तो यहाँ से भी आप एक काम करो, माइनस का क्यू स्क्वायर कॉमन लो। तो हम जब माइनस का क्यू स्क्वायर कॉमन लेंगे तो जो ऊपर नेगेटिव टर्म है उसको पहले नोट करना पड़ेगा, तो नेगेटिव टर्म है यहाँ पर ये वाली, तो यहाँ पे बन जाएगा प्लस में सेकेंड स्क्वायर थीटा, फिर आएगा यहाँ पर नेगेटिव के साथ में टेन स्क्वायर थीटा, राइट।
Bracket close. आप जानते हैं secant square theta minus tan square theta की वैल्यू 1 होती है, तो हम यहाँ पे लिख देंगे बनेगा p square multiply 1 minus q square multiply 1। तो आप देख सकते हैं क्वेश्चन हमारा फिनिश हो गया, which is equal to p square minus q square which is equal to our right hand side. क्या आपको यहाँ तक कोई डाउट है? राजवीर कह रहे हैं सर सीबीएसई एग्जाम पोस्टपोन हो गए हैं। बेटा अभी तक ऑफिशियल नहीं है और जब तक ऑफिशियल नहीं हो जाता तब तक हम नहीं कुछ कह सकते। ओके, जब तक ऑफिशियल नहीं आ जाता जब तक हम कुछ नहीं कह सकते हैं। आगे बढ़ जाएंगे क्वेश्चन नंबर 29 पर। क्वेश्चन नंबर 29 बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन को करने के लिए आप लोग ध्यान रखिएगा, जो सबसे बड़ा कोफिशिएंट है आप उस सबसे बड़े कोफिशिएंट को छोटे कोफिशिएंट की टर्म्स में स्प्लिट करो। जैसे कि इस इक्वेशन के अंदर हमारे पास सबसे बड़ा कोफिशिएंट है यहाँ पे 7, देखो 7 बड़ा नंबर है ना, तो हम यहाँ पे साइड पे नोट करेंगे 7 और हमें अब इस 7 को 2 पार्ट्स में स्प्लिट करना है छोटे वाले कोफिशिएंट की टर्म में। तो छोटे वाला कोफिशिएंट है यहाँ पर 3, तो 7 को 3 की टर्म्स में नोट करना है, तो आप इसको लिख दोगे 7 is equal to 4 plus 3, 4 में 3 प्लस करेंगे तो 7 आएगा। यहाँ पर आप लोगों का डाउट होगा कि सर 7 को हम 5 प्लस 2 भी लिख सकते हैं और 7 को 6 प्लस 1 भी लिख सकते हैं। भाई देखो ये भी सही है और ये भी सही है, लेकिन क्वेश्चन के अंदर जो छोटा कोफिशिएंट है वो यहाँ पे 3 है, तो हम लिखेंगे 7 को 4 प्लस 3 है, नीचे वाले दोनों सही, लेकिन इस क्वेश्चन की डिमांड के अकॉर्डिंग ये गलत है। 7 को 4 प्लस 3 करके नोट करेंगे, तो यहाँ पे है 7 के साथ में साइन स्क्वायर थीटा, तो ये बन जाएगा अपने साथ यहाँ पे 4 साइन स्क्वायर थीटा, इसमें ऐड होगा 3 साइन स्क्वायर थीटा और उसमें भी ऐड होगा 3 कोस स्क्वायर थीटा और इसके इक्वल टू में सेम रहेगा 4। यहाँ पे देखो 3 sine square theta 3 cos square theta, हम इसमें से अब 3 को कॉमन ले लेंगे, तो अपने पास वैल्यू बनेगी 4 साइन स्क्वायर थीटा, 3 को तो कॉमन ले लेंगे तो ब्रैकेट में आएगा अपने पास साइन स्क्वायर थीटा प्लस में कोस स्क्वायर थीटा और इक्वल टू में 4 सेम टू सेम रहेगा। ये sine square theta cos square theta की वैल्यू 1 होती है, तो हम इसको लिखेंगे 4 साइन स्क्वायर थीटा प्लस में 3 multiply by 1 is equal to 4। आप इसको लिख सकते हैं 4 साइन स्क्वायर थीटा, देखते जाओ यहाँ पे इधर 4 sine square theta is equal to 3 को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे 3 आएगा, अपोजिट साइड जाएगा तो माइनस होगा, तो 4 माइनस 3, 4 माइनस 3 का मतलब है आंसर बन जाएगा ये 1। तो हम यहाँ पे इसको लिख देंगे this will become sine square theta is equal to 1 divided by 4। बताओ यहाँ तक कोई डाउट आपको? मिश्रा जी कह रहे हैं मंडे को एग्जाम है। Mishra ji all the best, एकदम एग्जाम को अच्छे इस तरह सॉल्व करके आना, एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होना चाहिए जो आप ना कर पाओ, अच्छी तरह प्रिपरेशन करो और ऑल the best. Okay चलिए बाकी बच्चे यहाँ पे देखेंगे <clears throat> एकदम ध्यान से हम यहाँ पे लिख सकते हैं इसको sine theta is equal to square root of 1 divided by 4, या फिर हम इसको लिख सकते हैं देखो sine theta is equal to 1 divided by root कितना आएगा, 1/2 आएगा, है ना। चलो फटाफट से मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर दे दो कि 1/2 साइन के कौन से रेशो पे होता है। सबका आंसर चाहिए मुझे फटाफट से। मिश्रा जी इसका आंसर बताओ, आपका पेपर है ना, आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। साइन की वैल्यू पे कब 1/2 होता है, फटाफट बताओ। तो आप कहेंगे सर 30 पे होता है, तो यहाँ पे लिख देंगे this is equal to sine 30। ये भी साइन और ये भी साइन, यानी कि थीटा की वैल्यू आ गई अपने पास यहाँ पे 30 डिग्री, सही है ना। What will we get, we will get theta is equal to 30 degree. Question कह रहा है प्रूफ करो tan theta की वैल्यू 1/√3 है। तो हम यहाँ पे लिख देंगे भैया tan theta का मतलब है हमें फाइंड करना है tan 30 degree, क्योंकि हमने थीटा की जगह पे 30 डिग्री फाइंड करा, तो tan 30 degree की वैल्यू तो हम जानते हैं 1/√3 होती है। तो बस हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो गया, tan theta is equal to 1/√3, यही हमें क्वेश्चन में प्रूफ करना था। ओके ठीक है भाई निखिल, आप बात समझ गए, ठीक है, एकदम सही आंसर दिया आपने, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। Now question number 30 solve करेंगे। हर बच्चे का आंसर मुझे कमेंट में चाहिए भैया। इसके अपोजिट में है 1/2 और यहाँ पे है साइन, ये तो हमने अभी अभी करा, मैं इसको यहाँ पे डायरेक्ट लिख देता हूँ, ये बन जाएगा sine A minus B is equal to sine of 30। अभी हमने सोल्व करा ना, ये वाला साइन और ये वाला साइन हट जाएगा, वैल्यू आ जाएगी a minus b is equal to 30। This is the equation number 1। अब आप लोग मुझे बताओ कि कोस के एंगल पर 1/2 कब होता है, फटाफट बताओ। कोस के एंगल पे 1/2 कब होता है, फटाफट से आंसर दो। तब तक मैं यहाँ पे लिख देता हूँ cos of A plus B is equal to, फटाफट से बताओ 1/2 कब होता है, तो आप कहोगे सर 60 पे होता है। कोस और कोस कैंसिल हुआ, इसका मतलब है a plus B का आंसर बन गया 60। ये है अपनी इक्वेशन नंबर 2। अब हमें एलिमिनेशन मेथड का यूज करके a और b की वैल्यू फाइंड करनी है, हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं अपने पास a minus B है 30 डिग्री और अपने पास a plus B की वैल्यू है 60 डिग्री, b और b cancel हुआ, ये बना 2a is equal to 90 degree and a is equal to 45 degree. हमारे a का आंसर आ गया है 45 डिग्री। अब हम यहाँ पे लिखेंगे put a is equal to 45 in equation number, चाहे तो 1 में पुट कर लें चाहे तो 2 में पुट कर लें। तो अभी हम इस टाइम पर इसको इक्वेशन नंबर 2 में पुट कर देते हैं, इक्वेशन नंबर 2 यानी कि इसके अंदर। So a plus b is equal to 60, a की जगह पे 45 plus b is equal to 60, इसका मतलब है b is equal to 60 minus 45, इसका मतलब है b की वैल्यू आ गई 15 डिग्री। क्या आप सबका आंसर यही आ रहा है? A का वैल्यू 45 और b का वैल्यू 15। क्या आपको हमारी बात समझ आ रही है सबको?
है ना, आसान है एकदम, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, very very good. Study partner का आंसर आ गया, very good. Now question number 34, 30 से सीधा 34, इसका मतलब 31, 32, 33 हमारे सिलेबस में नहीं है। अभी की अभी बुक को ओपन करके क्वेश्चन को इस तरह से क्रॉस कर दो, ठीक है। रियांश कह रहे हैं सर इनका पीबी वेडनेसडे को है। रियांश आपको भी मेरी तरफ से ऑल the best, okay. एक बच्चा पूछ रहा है पीबी का मतलब क्या है, तो पीबी का मतलब है प्री बोर्ड। चलिए बाकी बच्चे यहाँ पे देखिए, हमें दिया गया है 3 cot A is equal to 4 और हमें बताना है इसकी वैल्यू क्या बनेगी। तो हम यहाँ पे पहले नोट कर देते हैं। देखो जो कोट ए है ना वो बन जाएगा 4/3। इसका मतलब है हम इसको लिख सकते हैं बेस अपॉन परपेंडिकुलर का वैल्यू है 4/3। आप इसको एक दूसरे के साथ कंपेयर करने के बाद लिख सकते हैं कि बेस की वैल्यू 4 है, परपेंडिकुलर की वैल्यू 3 है, और यहाँ पे हाइपोटेन्यूज की वैल्यू फाइंड करेंगे तो होता है p square plus b square, right. P यानी कि 3 का स्क्वायर 9, 4 का स्क्वायर यानी कि 16, ये है यहाँ पे एच स्क्वायर, यानी कि हमने फाइंड कर लिया है एच स्क्वायर की वैल्यू है 25 और अगर हम एच फाइंड करेंगे तो बन जाएगा 5, ठीक है। हमें यहाँ पे वैल्यू पुट करनी है कोसिकेंट ए की, तो यहाँ पे हम फाइंड करेंगे अब कोसिकेंट ए का आंसर क्या होता है। तो कोसिकेंट ए होता है ना h upon P, h हमने फाइंड करा 5, 5 को हम डिवाइड करेंगे p, p यानी कि 3 से, यह आ गया अपने पास कोसिकेंट ए, राइट। अब हम एक काम करेंगे, इस वाली इक्वेशन के अंदर कोसिकेंट ए की वैल्यू पुट करेंगे, तो डिवीजन का साइन डिवीजन का साइन रहेगा और यहाँ पे लिखेंगे 5/3 का होल स्क्वायर प्लस 1 और इसके डिनोमिनेटर में भी लिख देंगे 5/3 का होल स्क्वायर माइनस 1, ठीक है। 5 का स्क्वायर यानी कि 25, 3 का स्क्वायर 9, इसमें ऐड करना है 1, डिवाइडेड बाय यहाँ पे आएगा 25 बाय 9 माइनस 1। दोबारा से डिवीजन साइन सेम रहेगा, 9 के साथ एलसीएम लेंगे तो बन जाएगा 25 प्लस 9 डिवाइडेड बाय 9 और यहाँ पे आएगा 25 माइनस 9 डिवाइडेड बाय 9। यहाँ पे देखो 9 और 9 कैंसिल हुआ, तो हम इसको 25 में जब 9 प्लस करेंगे बनेगा 34 और जब 9 माइनस करेंगे तो आएगा 16। आप इसको थोड़ा सा शॉर्ट कर लेना 2 के टेबल पे डिवाइड करके, मैं अभी इसको इतना ही छोड़ रहा हूँ, ठीक है। निखिल का आंसर आ गया, निखिल वेरी गुड, निखिल ने 2 से डिवाइड कर दिया है तो एकदम सही डिवाइड किया है, आंसर आएगा 17/8। इसको आगे फर्दर डिवाइड करने की हमें नीड नहीं है, ओके। आगे बढ़ जाएं, एकदम इजी है ना, बिल्कुल। स्टडी का भी आंसर सही है, अंशु का भी आंसर सही है। Now question number 37, 34 से डायरेक्ट 37 का मतलब है 35 और 36 हमारे सिलेबस में नहीं है, आप उसको डिलीट कर देना अपनी बुक्स में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 37 है, in triangle ABC right angle at B, AB की वैल्यू 5 सेंटीमीटर, ACB की वैल्यू 30 डिग्री। एक्चुअली ये वाला जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन चैप्टर नंबर 9 का है, लेकिन सोल्व कर देते हैं। देखो यहाँ पे हमने ट्रायंगल बनाया, इस ट्रायंगल के नाम हमें दे रखे हैं ABC और B पर है 90 डिग्री का एंगल, तो यहाँ पे B point आएगा, this is 90 degree angle, और यहाँ पे आ गया C। Question कह रहा है जो ACB angle है वो 30 डिग्री है, तो हम यहाँ पे नोट कर देते हैं जो C वाला एंगल है वो 30 डिग्री है। उसके बाद हमें AB की वैल्यू दी गई है 5 सेंटीमीटर, तो हम यहाँ पर लिखेंगे 5 सेंटीमीटर, AB equal 5 centimetre. हमें बताना है BC और AC की वैल्यू क्या है। तो in order to find BC और AC हम यहाँ पे सबसे पहले यूज करेंगे tan 30 degree. Tan 30 degree is equal to perpendicular upon base. Perpendicular का मतलब है AB और बेस का मतलब है BC। Tan 30 का मतलब है 1 अपॉन में √3 is equal to AB का मतलब 5 अपॉन BC। आप लिख सकते हैं side BC is equal to cross multiply करने पे 5 √3 और यूनिट है सेंटीमीटर, तो आंसर आ गया 5 √3 सेंटीमीटर। ओके, अभी यादव हेलो, कैसे हो आप? इसके बाद यहाँ पे अब हम AC find करने के लिए यहाँ पे लिखेंगे sin 30। So sin 30 is equal to perpendicular upon base, यानी कि AB upon sorry perpendicular upon hypotenuse. Hypotenuse का मतलब है AC, sin 30 का मतलब है 1/2, AB की वैल्यू 5, AC हमें फाइंड करना है तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, AC is equal to 10 centimetre. तो ये हमारा क्वेश्चन फिनिश हो गया, एकदम इजी लेवल का क्वेश्चन था। आगे बढ़ जाएं, क्या आप सबके आंसर यही आ रहे हैं 5 √3 एंड 10 सेंटीमीटर, है ना, इजी है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 39। क्वेश्चन नंबर 38 को आप लोग डिलीट कर देना, ठीक है। विश्व कैसे हो आप? रक्षित कोई प्रॉब्लम नहीं है। 39 क्वेश्चन देखो, यहाँ पे हमें शो करना है कि इसकी जो वैल्यू है वो ये है, तो कितना इजी लेवल का क्वेश्चन है। यहाँ पे लिखेंगे सबसे पहले 1 माइनस साइन 60 अपॉन में cos 60, ठीक है। cos 60 और sin 60 की वैल्यू पुट करनी है तो बनेगा 1 माइनस 1 माइनस √3 डिवाइडेड बाई 2, इसके होल डिवीजन में आएगा 1/2। ऊपर वाले 2 का आप ले लो एलसीएम, तो जब आप 2 का एलसीएम लोगे तो ना ये वाला 2 इस 1 से मल्टीप्लाई होगा, यानी कि 2 माइनस √3 अपॉन 2 और इसके डिनोमिनेटर में 1 अपॉन 2। ये वाला 2 ये वाला 2 कैंसिल। देखो क्वेश्चन कितना आसान था, एकदम easy level. 2 minus √3 divided by 1 का मतलब है हम इसको लिख देंगे 2 माइनस √3, यही तो हमें प्रूफ करना था। कितना इजी लेवल का क्वेश्चन है, है ना, एकदम इजी लेवल का क्वेश्चन। अंशु का आंसर एकदम सही आ रहा है, वेरी गुड अंशु, बहुत बढ़िया, लगे रहो इसी तरह, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट करेंगे 40 क्वेश्चन। सबसे पहले तो आप एक काम करें, इस 40 क्वेश्चन को अपनी बुक में ओपन करें और अपनी बुक में ओपन करने के बाद इसके डिनोमिनेटर में साइन चेंज कर लें, यहाँ पे आएगा प्लस, ठीक है, this is the plus sign और इसके फर्स्ट वाले में है माइनस का साइन। तो बुक को अभी ओपन करो और चेंज कर लो, एक जगह पे प्लस आएगा। अब आप देखो इसके अंदर थीटा की वैल्यू कैसे फाइंड करेंगे। सबसे पहले ऊपर न्यूमरेटर में से cos theta common ले लेंगे, तो जैसे ही cos theta common लेंगे ब्रैकेट में आएगा 1 अपॉन में 1 माइनस साइन थीटा, ठीक है, प्लस का साइन 1 अपॉन में 1 प्लस साइन थीटा, राइट। और ये हमने करा ब्रैकेट क्लोज और इक्वल टू में आ गया 4। अच्छा देखो यहाँ पे इससे डाउट मत रखना, इसका मतलब है थीटा की वैल्यू या तो 90 आनी चाहिए या तो 90 से छोटी होनी चाहिए, थीटा की वैल्यू 90 से बड़ी नहीं हो सकती, ठीक है। चलो तो अब आप यहाँ पे देखो ये बनेगा अपने पास cos theta, इसके ब्रैकेट में हमें लेना पड़ेगा एलसीएम। तो एलसीएम लेना तो मैंने आपको बहुत बार सिखाया हुआ है, आपको इस वाले को मल्टीप्लाई करना है यहाँ पर और इसको मल्टीप्लाई करना है यहाँ पर और इसके डिनोमिनेटर में इन दोनों का मल्टीप्लाई। तो ये बनेगा अपने पास 1 प्लस साइन थीटा, फिर एडिशन का साइन 1 माइनस साइन थीटा और इसके डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई करेंगे तो a minus b a plus b, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे 1 माइनस साइन थीटा, पहले मल्टीप्लाई करके लिख देते हैं, इसके साथ में 1 plus sine theta, okay, bracket close और ये square bracket close equal to में है 4। एकदम ध्यान से सोल्व करो, ये वाला साइन थीटा और ये वाला साइन थीटा कैंसिल, क्योंकि यहाँ पे है माइनस और यहाँ पे है प्लस, तो ये दोनों की दोनों टर्म्स कैंसिल हो गई। अपने पास वैल्यू बची 1 प्लस 1, 1 प्लस 1 यानी कि 2, तो ये आएगा अपने पास cos theta, cos theta multiply 2 divided by a minus b a plus b होता है a square minus b square, यानी कि 1 माइनस ये बन जाएगा साइन स्क्वायर थीटा और इक्वल टू में 4। यह आ गया 2 1 ज़ा 2 और यह आ गया 2 2 ज़ा 4। हम इसको लिख देंगे cos theta divided by, इसको सोल्व करने पे वैल्यू बन जाएगी cos square theta, right. अभी आइडेंटिटी आई थी ना, तो cos square theta equal to 2। Cos theta और cos square theta को डिवाइड करेंगे तो हमारे पास बचेगा 1 upon cos theta is equal to 2, यानी कि secant theta is equal to 2। जैसा कि आप लोग आंसर दे रहे हैं कि सर आंसर है 60 डिग्री, इसका मतलब आपने इसको लिखा है secant theta is equal to secant 60 degree, secant और सीकेंट आपस में कैंसिल, तो थीटा का आंसर आ गया है 60 डिग्री। क्या आपको बात यहाँ तक समझ आ गई है सबको? विश्व और रक्षित और निखिल ने एकदम करेक्ट आंसर दिया है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आज बहुत कम बच्चे जुड़े हैं हमारे साथ, कोई बात नहीं, आपको नोटिफिकेशन शायद नहीं आई होगी, तो जो भी हमारे चैनल पर नया है भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ताकि जब भी मैं लाइव आऊं तो नोटिफिकेशन आपके फोन पर अपने आप आ जाए। सब्सक्राइब करने से नहीं आएगी, साथ में जो बेल आइकन है उसको प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लेना। आप सभी का दिल से thank you इस सेशन को ज्वाइन करने के लिए। अगर सेशन पसंद आया तो जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करना। चलिए तो आज की क्लास को यहीं पे वाइंड अप करेंगे। Bye bye everyone, good night everyone, bye bye Rakshit, bye bye.